ओम वंदे गौ मातरम। मित्रों, आज से तीन चार दिन पहले एक हमने वीडियो दिया था Karwa Chauth पर, और पिछले दो दिनों में मैंने जो कुछ देखा है उस पर आज का वीडियो मैं दे रही हूँ। आज Karwa Chauth है। पहले तो आप सभी मेरी बहनों को Karwa Chauth की ढेर सारी बधाइयाँ। पर कहीं आपने भी गलती की है, आइए गलती आपने क्या की है वो देख लेते हैं। मैं दो दिन पहले, कल की बात है, परसों शाम को भी निकली, कल भी निकली, तो मैंने कुछ चीज़ें देखी जो मुझे बड़ी बेतुकी लगी और अजीब लगी, जो अच्छी नहीं लगी, मैं ये कह सकती हूँ। क्या देखा आपको बताती हूँ। बाज़ारों में हम जाते हैं, सामान तो मिलता ही है, लेकिन साथ में मैंने देखा कुछ महिलाएं पुरुषों से मेहंदी लगवा रही हैं। महिलाएं पुरुषों से मेहंदी लगवा रही हैं और बहुत सारा हंसी मजाक भी चल रहा है, कहीं नंबरों का आदान प्रदान भी चल रहा है। इसका मतलब आप क्या समझते हैं? आपको लगता है कि जो व्यक्ति आपको मेहंदी लगा रहा है वो बहुत अच्छा, बहुत सिंपल, बहुत आपको मानने वाला और ना जाने क्या क्या है, और आप उस पर विश्वास करते हैं। आप बहुत बड़ी गलती करते हैं, क्योंकि फंसाने वाले के माथे पर नहीं लिखा कि वो आपको फंसाने जा रहा है। पर हाँ, एक बात है, जब हम फंस जाते हैं तब हमें पता चलता है कि अरे ये व्यक्ति ऐसा था, हमें तो कल्पना भी नहीं आई इस व्यक्ति की ऐसी। आप Karwa Chauth का व्रत कर रही हैं जो आप अपने पति के लिए कर रहे हैं, और उस व्रत में आप एक पराये पुरुष से मेहंदी लगवा रहे हैं। कितना महान काम आप कर रही हैं, ये आपने किया है। आपको ये अजीब नहीं लगता? एक पतिव्रता स्त्री वो होती है जो ये मानती है कि उसको कोई अन्य पुरुष स्पर्श ना करे, पर आप तो सामने से जाके सुहाग की, जिसको एक चिन्ह माना जाता है, उसके लिए अपना हाथ किसी पराये पुरुष को पकड़ा देते हैं, और वो थोड़ी बहुत देर नहीं, करीब करीब आधा एक डेढ़ घंटे तक उसके हाथ में आपका हाथ रहता है। शायद इतनी देर तो कभी आपने अपने पति का हाथ पकड़ के आप लोग ना बैठे हों। क्या ये उचित है? आपको सोचना होगा, आपको इस विषय पर ध्यान से सोचना होगा, क्योंकि पहले तो हमारा एक चलन ये था कि आपस में सखियां मेहंदी लगा लिया करती थीं, पर आजकल समय बदलता जा रहा है, मॉडर्न होता जा रहा है युग। लेकिन एक बात ध्यान रखें, युग कितना भी मॉडर्न हो जाए, कितना भी आगे निकल जाए, लेकिन स्त्री और पुरुष स्त्री और पुरुष ही रहेंगे। इनमें जो परस्पर विपरीत सेक्स का जो आकर्षण है वो सदैव बना रहेगा, ये कभी ख़त्म नहीं होगा, कभी कम नहीं होगा। पर यदि आप अपने आप को नहीं संभालते हैं और इसमें फंसते हैं, कि किसी के साथ ऐसा हुआ भी होगा, क्योंकि आसपास हम ऐसी बहुत सारी बातें देखते हैं।
कभी कभी अवैध संबंध हो जाते हैं, क्योंकि कोई व्यक्ति कैसे अच्छा लग जाता है पता नहीं होता, पता नहीं चलता। यदि आपको मेहंदी लगवानी है ना, परस्पर आपस में लगाइए, क्या बुराई है? किसी ने सुबह लगा ली, किसी ने शाम को लगा ली, क्या गलत है? लेकिन हमें आती नहीं है, हमें अच्छी डिज़ाइन नहीं आती है। अरे भाई, वो अच्छी डिज़ाइन कितने दिन टिकेगी? और आप मेहंदी जो लगवाते हैं वो कितने दिन टिकती है? इससे अच्छा तो सीधे गोले जो हम पहले बनाते थे ना, वो ज़्यादा दिन टिकते हैं, क्योंकि हम अच्छी वाली मेहंदी उसमें प्रयोग करते हैं। ये तो केमिकल होते हैं जो कौन से लगाते हैं, जो ये लोग लगा के देते हैं, बस उस दिन की शोभा तो बन जाती है, लेकिन बाद में क्या, पर उसके लिए खर्चे कितने महंगे पड़ते हैं। अब जो मेहंदी नहीं लगा पाते उनको लगता है कि हमारा तो कुछ अधूरा रह गया। नहीं, आप यदि ऐसी मेहंदी नहीं लगवा पाए हैं तो आपने कुछ भी अधूरा नहीं किया, आपका सब कुछ पूरा हुआ है, क्योंकि आप किसी ऐसे पुरुष के पास नहीं गए हैं, ऐसे किसी गलत व्यक्ति के पास नहीं गए हैं जिसको आपके जिसके पास आपको नहीं जाना चाहिए था। आप कहेंगे मैं बहुत पुराने ख्यालों की हूँ। जी हाँ, मैं ऐसे ही हूँ, क्योंकि मुझे मेरे शास्त्रों का जो निर्देश है वो ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि उसमें एक स्त्री की मर्यादा है, एक स्त्री की गरिमा है, और एक स्त्री कैसे अपने जीवन को आगे बढ़ाए वो भी है। तो यदि, और सबसे बड़ी वहाँ सुरक्षा भी है स्त्रियों की। यदि मुझे सुरक्षित रहना है, यदि मुझे सही तरीके से अपने जीवन को जीना है, तो मुझे कुछ बातों को समझना होगा जो मेरे शास्त्रों में वर्णित है, और उन्हें मानना भी होगा। समझना पर्याप्त नहीं है, मानना भी होगा। तो आपका क्या विचार है? यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा, नहीं लगा, वीडियो पर टिप्पणी करिए, क्योंकि उससे मुझे पता चलेगा, और हो सकता है आप जो टिप्पणी करेंगे उसमें मुझे कुछ नया विषय भी मिले। और साथ ही आप मुझे फॉलो करना चाहते हो तो इसके डिस्क्रिप्शन में हमने हमारी स्वास्थ्य रक्षा जो इंस्टाग्राम और फेसबुक पे जो हमारा पेज है उसकी लिंक दे रखी है। और कोई समस्या तो हमारे अन्य चैनल स्वास्थ्य रक्षा की भी लिंक हमने दे रखी है, वहाँ प्रश्न भी पूछ सकते हैं स्वास्थ्य संबंधी। और यहाँ पे आपको कोई चीज़ जाननी है तो यहाँ भी आप बता सकते हैं। धन्यवाद। वंदे मातरम।